What's up people, it's me Hamza and you are watching HT Reacts. Welcome back to the channel. उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे, खैर खैरियत से होंगे, एंजॉय कर रहे होंगे। और हम जिस वीडियो पर रिएक्ट करने वाले हैं उसका टाइटल कुछ ऐसे है कि ISRAEL की दहाड़ से बौखलाई Pakistani ANCHOR FIZA AKBAR KHAN। तो भाई देखो, जब हमास ने अटैक किया था ना ISRAEL पे, और ISRAEL की ज़्यादा डेथ इसलिए हुई क्योंकि बिल्कुल बॉर्डर के पास ही जो है ना वहाँ पे एक म्यूज़िकल फेस्टिवल चल रहा था, तो ज़्यादा जो थे ना वो सिविलियंस वहाँ पे मारे गए। तो जब हमास का अटैक हुआ तो फ़िज़ा और इसके बहुत सारे साथी एंकर्स यहाँ पे बड़ा जो है ना बहुत बड़ी कामयाबी होगी जी, ये हो गया वो हो गया। अब जब रिटेलिएशन हो रही है तो सबसे ज़्यादा चीख भी यही लोग रही हैं। तो वीडियो देखते हैं हम, फिर मज़ीद बातें करेंगे। 3 2 1 इन।
और बड़ी बड़ी वो लेडी एंकर का मैं नाम नहीं लूंगा, जाहिल है एक नंबर की वो। वो बड़े बड़े ऐसा ये वैसा वे।
ये ऑपरेशन मस्जिदुल अक्सा में इसराइली जारहियत का बदला लेने के लिए किया गया है।
अब वही लेडी एंकर, हाय क्या होगा फिलिस्तीनियों का,
हाय हाय मर गए।
तकलीफ होती है, हमें भी दुख होता है।
ऑपरेशन अल अक्सा फ्लड क्या है ये? ऑपरेशन अल अक्सा फ्लड या हमास जो कि एक टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है, 20 मिनट के अंदर, सिर्फ और सिर्फ 20 मिनट के अंदर ISRAEL के ऊपर इन्होंने 5000 रॉकेट मार दिए।
पाँच हजार फायर किए थे। ये 5000 आए कहाँ से, सवाल ये।
ये इतने बेवकूफ हैं हमास वाले, दो दो कौड़ी की इनकी औकात नहीं, आतंकवादी हैं। इनको ये नहीं पता कि ISRAEL से लड़के इनको सिर्फ मार खानी है। ये लड़ाई भी नहीं है दोस्तों। जो कहता है कि ISRAEL के हमास से लड़ाई होगी वो भी झूठ बोल रहा है।
हाँ, वन साइडेड हो गया।
ये लड़ाई नहीं है, ये पिटाई है।
क्यों?
क्योंकि लड़ाई क्या होता है, दोनों लड़ते हैं तब होती है लड़ाई, पिटाई एक तरफा होती है।
दोनों लड़ते हैं। अब ये एक तरफा हुई।
ठीक है जी।
अब ISRAEL मैदान में आ गया है, ये देखना चूहे, अभी आप देखना है चूहे कैसे भागते हैं।
<laughs>
ISRAEL कह रहा है this is an act of war, ये युद्ध आपने हमारे ऊपर मसल्लत करा है, हमारे ऊपर लागू करा है, अब देखना हम इसका भरपूर जवाब देंगे।
अब हम इसको एंड करेंगे।
ISRAEL has declared a state of war.
ऐसे नहीं होते।
बिल्कुल ऐसे ही होना था।
जब हमास ने अटैक करा तो इन्हीं लोगों ने सेलिब्रेट करा, ये कतरी वतरियों ने ना बहुत सेलिब्रेट करा। जैसी इनको पिटाई, देखिए दो चीजें हैं, पाकिस्तानियों का भी यही है, पाकिस्तानियों के, आप पाकिस्तानी टेलीविजन एंकर्स को देखते छह और सात तारीख की रात, आप देखते हैं उनका मूड, अरे हमास ने जो मारा है खंजर उतार दिया ISRAEL के दिल पे।
बड़ा जोश मना रहे थे।
हमास ने ISRAEL को उसकी औकात याद दिला दी है।
सच है कि जुल्म हद से बढ़े तो मिट जाता है।
अब देखें ना, इसराइली सिविलियंस मर रहे हैं तो यहाँ खुशी मनाई जा रही है, पैलेस्टीनियन सिविलियंस मर रहे हैं तो यहाँ गम मनाया जा रहा है।
लाशें उठाने वाले फ़लस्तीनियों ने लाशें गिराने का फैसला किया तो इसराइलियों पर जमीन तंग हो गई।
बाय स्टैंडर्ड्स क्यों भाई?
भाई जिनके साथ जुल्म होता है ना, वो किसी के पिछवाड़े में उंगली नहीं करते।
जी।
क्योंकि उन पर तो जुल्म हो रहा होता है ना, वो तो ड्रेस में होते हैं।
उनको पता होता है।
और नहीं तो क्या।
पाकिस्तानी अदाकारों ने भी फ़लस्तीन के हक में आवाज उठा दी।
बहुत बड़ा इवेंट जो है वो इस वक्त चल रहा है।
अच्छा,
ISRAEL में हमास का हमला जो हुआ है।
ये भी एंकर बन गए, ये एक्टर होता था।
हमास का ऑपरेशन तूफान अल अक्सा पूरी शिद्दत के साथ जारी है। ISRAEL पर दूसरे दिन भी रॉकेटों की बारिश बारिश तल अबीब पर भी 150 रॉकेट दाग दिए गए। हमास ने सैकड़ों इसराइलियों को जंगी कैदी बना लिया।
ह्यूमन लाइफ की कोई वैल्यू ही नहीं है। उधर भी इंसान मर रहे हैं, इधर भी इंसान मर रहे हैं।
हमास के रॉकेट हमलों के बाद इसराइली मईशत का डब्बा गोल। इसराइली करेंसी की कदर साढ़े सात साल की कम तरीन सतह पर पहुंच गई है।
हमास तो करके गायब हो गया।
बैंक ऑफ ISRAEL ने 30 अरब डॉलर गैर मुल्की करेंसी ओपन मार्केट में बेचने का ऐलान कर दिया है।
नंबर वन तो ये कि हमने शुरू दिन से ये देखा कि इस तनाज़े में झड़पें ज़्यादा ISRAEL की तरफ से की गई,
कुछ भी
भाई हमेशा हमास उंगली करता है, जवाब
बार बार निशाना बनाया गया, कई फ़लस्तीनियों को शहीद किया गया।
कुछ भी।
आता है तो वो शोर मचाता है।
ये बड़ा हमला है पचास साल में। अब ये जो नंबर सामने आया, तकरीबन 700 के करीब हलाकतें हुई हैं इसराइलियों की। आपको क्या लगता है कि जो लोग मतलब चंद एक होंगे जो हमलों में वहां पर हलाक होते थे, यहाँ तो दर्जनों शहीद होते रहे हैं, तो ये रिवेंज की जो एक आग है उसको आप किस तरह देख रहे हैं कि जो इस वक्त ISRAEL में नजर आपको आ रही होगी?
वो सात हजार मारेंगे इसके बदले।
ਐਡਾ ਜ਼ਹਿਰ ਭਰਿਆ ਨਾ ਇਹ ਜਨਾਨੀ 'ਚ, ਇੱਛਾਧਾਰੀ ਨਾਗਨ ਫੇਲ ਕਰ ਦੇਵੇ।
ਆਹੋ।
कि इंटेलिजेंस उनकी बड़ी स्ट्रांग थी, ये कैसे मुमकिन है कि उन्हें कुछ पता ना चला? तो क्या इसके पीछे कोई लॉबी कार फरमा है? फिर एक तासुर ये भी दिया जा रहा है कि कोई फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन हो सकता है
ए, बोलने दे, बोलने दे, तकलीफ हुआ है बेचारे को, बोल बोल। हाँ।
और हमास को ट्रैप किया गया हो।
कोई सेंस है इस बात की?
और बड़ी बड़ी वो लेडी एंकर का मैं नाम नहीं लूंगा,
हमें
जाहिल है एक नंबर की वो, वो बड़े बड़े ऐसा ये वैसा वे।
हमास ने तारीख में पहली बार ISRAEL पर बिजली की तेजी से कह सकते हैं कि बयक वक्त ज़मीनी, समंदरी और फ़ज़ाई हमले किए, जिनमें फौजी अफसरान समेत 800 इसराइली मारे गए।
हमास ने समंदर से भी किए थे।
इन हमलों ने इसराइली फ़ौज और इंटेलिजेंस का पोल खोल कर रख दिया और जो यहूदी बस्तियां हैं वहां पर हमास और इसराइली फोर्सेस के दरमियान शदीद झड़पें अभी भी जारी हैं, जबकि मुतअद्दिद इसराइली फौजियों को यरगमाल भी बना लिया गया है। ये ऑपरेशन मस्जिदुल अक्सा में इसराइली जारहियत का बदला लेने के लिए किया गया है।
चाहे बेगानी शादी में अब्दुल्ला दीवाना हो या बेगाने युद्ध में टांग तोड़वाना, इन सब में माहिर है पाकिस्तान।
गलती की है, गलती।
हमास के हैरानकुन हमले ने हफ्ते के रोज इसराइली दिफाई निज़ाम की धज्जियां उड़ाईं, जहां इन हमलों ने ISRAEL को गैर महफूज और गैर मुस्तहकम कर दिया।
हम्म।
अब वही लेडी एंकर, हाय क्या होगा फिलिस्तीनियों का।
हाय मर गए, खप गए, और ऐसी ऐसी बातें कर रही हैं।
तकलीफ होती है, हमें भी दुख होता है, ना खाना ना पानी और ना ही बिजली। ISRAEL की किसियानी फौज से इसी की तवक्को थी। यहूदी फोर्सेस ने गजा का मुकम्मल मुहासरा करके रिहायशी आबादी पर आबादी पर वहशियाना बमबारी शुरू कर दी। फ़ज़ाई हमलों में अब तक 500 से ज़ायद फ़लस्तीनी शहीद हो चुके हैं और हज़ारों ज़ख्मी हैं, जिनमें बड़ी तादाद औरतों और बच्चों की है।
तो आज का वीडियो बस इतना ही। आपके क्या थॉट्स इस वीडियो के बारे में वो कमेंट सेक्शन में बता देना। आप अपना ख्याल रखना। Love you my kit cats.
Okay, तो वीडियो हमने देखा जी, और इसमें अ, मेजर गौरव आर्य भी थे और इसमें जो है ना किरण नाज भी थी शायद एक दो जगह पे, और ज़्यादातर जो है ना बॉल के एंकर्स थे। ये पूरा वीडियो जो है ना फोकस किया हुआ था बॉल न्यूज़ पे, और बॉल न्यूज़ भाई पाकिस्तान की ना ऐसी जहरीली नागिन है जो पॉलिटिकल ओपोनेंट्स इमरान खान के, उनके ख़िलाफ़ भी जहर उगलती है। वो तमाम लोग जो कि इंडिया से अच्छे ताल्लुकात चाहते हैं, इंडिया से क्या तमाम ममालिक से अच्छे ताल्लुकात चाहते हैं, उनके ख़िलाफ़ भी जहर उगलती है। और अब पैलेस्टाइन और हमास के दरमियान और ये जो कोई है कमिटमेंट और ISRAEL के साथ जो इनकी जंग हो रही है, जंग तो नहीं कहेंगे हम इसको क्योंकि हमास ने एक टेरर अटैक किया है एक म्यूज़िकल फेस्टिवल पे। यार म्यूज़िक से किसी की क्या दुश्मनी है? अब देखो ना, सिविलियंस थे, नौजवान थे, यंगस्टर्स थे, वो अगर म्यूज़िक फेस्टिवल में थे तो हमास ने वहाँ पे अटैक किया। तकरीबन ढाई सौ बॉडीज़ वहाँ से कलेक्ट की गई हैं। और फिर वो जो पाँच हज़ार रॉकेट फायर किए थे आयरन डोम उनको प्रॉपरली इंटरसेप्ट नहीं कर सका। और जो जो जहाँ जहाँ गिरे, क्योंकि अचानक से ही एक स्ट्राइक हुई तो बहुत सारे उनके मतलब बारह तेरह सौ लोग इसराइली मारे गए। अब चलो फ़ौजी कोई हो ना, वो समझ में आ सकता है वार क्राइम है जनाब, वो भी लड़ रहा था, हम भी लड़ रहे थे। सिविलियंस का क्या कसूर यार? एक आपको पता है इंस्टाग्राम पे इन्फ्लुएंसर है याइल उसका नाम है, याइल। तो वो जनाब उसने बहुत सारी स्टेटस लगाए हुए थे, पोस्टें लगाई हुई थी, और वो करंटली जो कि वहाँ पे सिविलियंस की हालत है ISRAEL में, वो शेयर कर रही थी। तो वो अपनी साइड की स्टोरी ज़रूर बता रही हैं, क्योंकि देखें उनका यही कहना है जी हम सुबह छः बजे उठे तो हम पे अनप्रोवोक्ड अटैक हुआ। अच्छा, एक जो हैं वो एक बुक राइटर हैं नजवा ज़ेबियन, शायद आपने उनकी बुक्स पढ़ी हो, तीन चार बुक्स हैं, बड़ी मोटिवेशनल होती हैं। वो क्योंकि अरब से ताल्लुक़ रखती हैं तो उन्होंने जो है ना पैलेस्टीनियंस का बहुत ज़्यादा, और वो दोनों साइडों का कह रही हैं कि देखें इनोसेंट जो ब्लड है, चाहे वो पैलेस्टीनियंस का हो चाहे इसराइलीज़ का हो, उस वो उस उसे नहीं बहाना चाहिए। तो आ, मेरा सिर्फ यही कहना है यार, देखो ज्यूज़ कोई भी हो, किसी भी मुल्क में रहते हो, दे आर ह्यूमंस, ठीक है। जब तक आप पे कोई अटैक ना करे, मैं नहीं समझता किसी पे हमला करना चाहिए। तो हमास ने बिला वजह की है और बहाना बनाया जी अक्सा पे। और मस्जिदुल अक्सा में तो जब से यरूशलेम ISRAEL के कब्ज़े में किया है पिछले तीन चार सालों में, आहिस्ता आहिस्ता उन्होंने वेस्ट बैंक पे कब्ज़ा किए, तो तब से ही अक्सा पे तो होते रहते हैं अटैक। तब क्यों नहीं किया, अचानक से अब क्यों किया जब एक पीस डील साइन हो रही थी? और हो सकता है मेरे ख्याल में अगर ये पीस ट्रीटी साइन हो जाती तो सऊदी अरब इस तरह के कुछ क्लॉज उसमें लिखवाता कि जो पैलेस्टीनियंस हैं आप उनको इसराइली नेशनैलिटी देंगे, they will be equal citizens, और उनको आज़ादी होगी मस्जिद अल अक्सा में जाने की और वहाँ नमाज़ पढ़ने की, और मस्जिद अल अक्सा को डिमोलिश नहीं किया जाएगा। यानी इस तरह के पीस ट्रीटी जब होती है तो बहुत सारे पैक्ट होते हैं भाई कि हम आपकी प्रोटेक्शन करेंगे, आप जो है ना ये ये हमारे रिजर्वेशन हैं इनको पूरा करेंगे। जब ये काम हो रहा था तभी अटैक क्यों किया? तो मेरा ये मानना है कि ये सब हमास की जो है ना ये एक साजिश थी इस पीस डील को ख़त्म करने के लिए, सैबोटाज करने के लिए, और वो इसमें कामयाब भी हुई। आप क्या कहते हैं कमेंट सेक्शन में बताइएगा। मिलेंगे, अपना ख्याल रखिएगा।